हेलो दोस्तों, आज के इस video में हम Gandhi and the contemporary world की unit 5 को काफ़ी डिटेल में कवर करेंगे। देखिए दोस्तों, आपको इस Unit 5 में चार बातें मुख्य रूप से यहाँ पे समझनी है। ये चार आपके टॉपिक्स कह लो, चार चैप्टर्स कह लो, इसको आपको यहाँ पे इस यूनिट में कवर करना है। अब यहाँ पे क्या है कि देखिए, Gandhi जी के क्या व्यूज़ रहे हैं, क्या विचार रहे हैं हिंदुइज्म को लेकर, यानी कि हिंदुत्व के बारे में Gandhi जी ने क्या बातें कही हैं, उनका कैसा विचार रहा है रहा है हिंदुइज्म को लेकर, ये आपको पढ़ना है। इसके अलावा दोस्तों रिलीजियस कन्वर्जन के बारे में, यानी कि जो धार्मिक रूपांतरण है, इस पर Gandhi जी का क्या विचार है, तो आपको इसको यहाँ पे पढ़ना है। इसके अलावा काउ प्रोटेक्शन यानी कि जो मतलब काउ प्रोटेक्शन के बारे में और लैंग्वेज क्वेश्चंस के बारे में, मतलब भाषा वगैरह के बारे में क्या Gandhi जी के विचार रहे हैं, तो इसको आपको पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप यूँ कह सकते हैं कि हिंदुत्व के बारे में आपको पढ़ना है, धार्मिक रूपांतरण के बारे में आपको पढ़ना है, और जो गौ रक्षा है इसके इसके ऊपर Gandhi जी के क्या विचार हैं इसको आपको पढ़ना है, और जो मतलब भाषा रही है तो भाषा के ऊपर Gandhi जी जी के क्या व्यूज़ हैं, क्या विचार हैं, इसको आपको पढ़ना है। तो यहाँ पे सारी बातें आपको हिंदी में ही समझाई जाएंगी, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगा। बस आप वीडियो को पूरा देखना, सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आज के इस video में हम यहाँ पे आपके ये Unit 5 कवर कर रहे हैं। इससे आपका ये जो पूरा मतलब आपका सिलेबस है वो पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। और आपसे यही कहूँगा कि सारी यूनिट्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और सारी की सारी यूनिट्स आप लोगों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सभी बच्चों के लिए, आप सभी बच्चों के लिए जितनी भी यूनिट्स हैं यहाँ पर पाँच के पाँच जितनी भी यूनिट्स हैं सभी इंपॉर्टेंट है, और आप सारी यूनिट्स देखने का प्रयास करें, सारी यूनिट्स आप पढ़कर जाएं एग्जाम में। अगर आप पूरा पढ़कर जाएंगे तभी आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा, क्योंकि आपको सारी बातें पता होनी चाहिए ताकि आप आंसर अच्छे से लिख सकें। दोस्तों अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि Gandhi जी के हिंदुत्व पर क्या विचार रहे हैं, ठीक है। अब हम इसको समझ रहे हैं। देखिए समानता, सबसे पहली चीज़ Gandhi जी समानता की बात करते हैं। वो कहते हैं कि सभी धर्म समान हैं, ठीक है, इसलिए एक दूसरे धर्म में बदलने, एक एक से दूसरे धर्म में बदलने की आवश्यकता नहीं है। Gandhi जी ने सभी धर्मों को दोस्तों समान माना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि Gandhi जी ने समानता की बात की, पहला पॉइंट ये हो गया। इसके अलावा Gandhi Gandhi जी ने ईश्वर की उपस्थिति की बात की। उनके अनुसार ईश्वर संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त होते हैं और हर एक वस्तु पर अपनी उपस्थिति चिन्हित करते हैं। ईश्वर की उपस्थिति की बात Gandhi जी ने की। धर्म की व्याख्या, Gandhi जी ने हिंदुत्व की व्याख्या की थी कि यह हर व्यक्ति को अपने धर्म या धर्म के अनुसार ईश्वर की उपासना करने का आदेश देता है। कहने का मतलब दोस्तों यह है कि Gandhi जी ने हिंदुत्व की व्याख्या करते हुए यही बातें की कि जो हिंदुत्व है वो हर व्यक्ति को अपने अपने धर्म के अनुसार ईश्वर की पूजा करने का आदेश देता है, ठीक है, ये बातें की। इसके अलावा इसके साथ ही Gandhi जी के अनुसार हिंदुत्व कोई स्थिर धर्म नहीं है, बल्कि यह एक जीवन शैली है जो सत्य और अहिंसा की खोज में लगी हुई है। दोस्तों यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि Gandhi जी के अनुसार अगर हम बात करें तो हिंदुत्व कोई स्थिर धर्म नहीं है, मतलब यह है कि हिंदुत्व धर्म में दोस्तों कई सारी चीज़ें लंबे समय से, एक प्राचीन काल से ही समाहित होती चली गई है। इसमें कई सारी जो चीज़ें हैं वो एक लंबे समय से ही सम्मिल इसमें शामिल होती गई हैं।
जैसे कि दोस्तों आप ऐसे समझ सकते हैं, जैसे कि अगर हम बा, हम बात करें जैसे कि बौद्ध धर्म में, अब बहुत बौद्ध धर्म में आप देखेंगे कि स्पष्ट सिद्धांत लिखे हैं कि बौद्ध धर्म में ये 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 निम्न सिद्धांत हैं, ठीक है। लेकिन हिंदुत्व धर्म में सिद्धांत तो हैं, लेकिन इसमें आप देखोगे कि इसमें कई सारी चीज़ें समय समय पर समाहित होती चली गई, इसमें शामिल होती चली गई। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है, ये है हिंदुत्व धर्म कोई स्थिर धर्म नहीं है, ठीक है। ये एक अस्थिर धर्म है। अस्थिर का मतलब यहाँ पे ये है कि इसमें कई सारी चीज़ें समाहित होती चली गई हैं। तो इसलिए Gandhi जी ने दोस्तों इसे जीवन शैली भी कहा है। हिंदुत्व धर्म को Gandhi जी ने एक जीवन शैली भी कहा है। जीवन शैली का मतलब है way of living. Way of living का मतलब होता है एक जीवन जीने का तरीका, ठीक है। तो हिंदुत्व धर्म को Gandhi जी ने वे ऑफ लिविंग भी माना है, जीवन शैली भी माना है कि ये तो एक तरीका है, तो जीवन शैली भी माना है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। Gandhi जी के अनुसार हिंदुत्व कोई स्थिर धर्म नहीं है, बल्कि कहने का यहाँ पे इसका इसका आप यहाँ पे गलत मतलब ना निकालें। इसका मतलब बस यही है कि हिंदुत्व धर्म में कई सारी जो चीज़ें हैं वो लंबे समय से समाहित होती चली गई हैं और आगे भी इसमें कई सारी चीज़ें समाहित हो सकती हैं। और इसी कारण से Gandhi जी ने इसे एक जीवन शैली के रूप में माना है जो सत्य और अहिंसा की खोज में लगी हुई है। इसके अलावा Gandhi जी ईश्वर की खोज की बात करते हैं कि Gandhi जी के अनुसार हिंदुत्व का मुख्य उद्देश्य होता है सत्य की खोज, ठीक है, जिसे Gandhi जी ईश्वर मानते थे। तो Gandhi जी ने माना है कि इसमें ईश्वर की खोज को Gandhi जी ने माना है कि हिंदुत्व का मुख्य उद्देश्य सत्य की खोज है, ठीक है, सत्य को यहाँ पर Gandhi जी ने ईश्वर माना है। अहिंसा, इसके अलावा अहिंसा को मुख्य एक सिद्धांत के रूप में यहाँ पे शामिल किया। Gandhi जी ने हिंदुत्व के केंद्रीय सिद्धांत के रूप में अहिंसा को मान्यता दी, ठीक है, नॉन वायलेंस को यहाँ पे हिंदुत्व धर्म में Gandhi जी ने केंद्रीय सिद्धांत के रूप में यहाँ पे रखा है। इसके अलावा दोस्तों सर्वधर्म समभाव, अब जब जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई थी दोस्तों भारत में, जब जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ था भारत में जी ट्वेंटी का, तो आपने ये जरूर सुना होगा सर्वधर्म समभाव, आपने ये वाक्य जरूर जरूर सुना होगा, ठीक है। तो ये भारत की संस्कृति को दर्शाता है। तो Gandhi जी ने सभी धर्मों के प्रति समानता का सिद्धांत अपनाया और उन्होंने कहा कि हिंदुत्व हर धर्म के प्रति सम्मान और सहिष्णुता की भावना रखता है, ठीक है। सहिष्णुता का दोस्तों यहाँ पे मतलब है टॉलरेंस, टॉलरेंस का मतलब है कि सभी धर्मों के प्रति सम्मान, ठीक है, यहाँ पे यही मतलब है इसका। तो सर्वधर्म समभाव को यहाँ पे, यहाँ पे Gandhi जी ने रखा है हिंदुत्व के विचार में। तो यहाँ पे यही कहा गया कि हिंदुत्व हर धर्म के प्रति सम्मान और सहिष्णुता की भावना रखता है। स्वतंत्रता, Gandhi जी ने कहा कि हिंदुत्व व्यक्ति को उसके धर्म के अनुसार जीने की स्वतंत्रता देता है। सेवा, Gandhi जी ने कहा था कि हिंदुत्व का एक महत्वपूर्ण तत्व है सेवा, और उन्होंने अपने जीवन को दूसरों की सेवा में समर्पित कर दिया, ठीक है। इस प्रकार Gandhi जी के अनुसार हिंदुत्व एक खुला धर्म, खुला हुआ धर्म है जो सभी को स्वागत, सभी का स्वागत करता है और सभी को अपने धर्म के अनुसार जीने की स्वतंत्रता देता है, ठीक है, मतलब सर्वधर्म समभाव की बात करता है। तो ये था दोस्तों कि Gandhi जी ने हिंदुत्व पर क्या विचार रखा है, Gandhi जी का हिंदुत्व को लेकर क्या विचार था, तो ये हमने पढ़ा यहाँ पे। देखिए ये सामान्य बातें, I hope यहाँ पे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी।
बहुत सामान्य पॉइंट्स हैं, ये Gandhi जी के विचार रहे थे, आपने इसको समझ लिया। अब हम दोस्तों यहाँ पे बात करने जा रहे हैं Gandhi जी के धार्मिक रूपांतरण, जो रिलीजियस कन्वर्जन है, इस पर क्या विचार थे Gandhi जी के। अब देखिए, Gandhi जी ने कहा था कि किसी को भी अपने धर्म को बदलने के लिए आमंत्रित नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है, मतलब किसी से नहीं कहना चाहिए कि आप अपने धर्म को बदलिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि एक को, एक धर्म को सही और दूसरे को गलत मानना एक त्रुटि होगी, एक गलती होगी, ऐसा इन्होंने कहा। मतलब एक दूसरे, एक धर्म दूसरे का सम्मान करे, ऐसा यहाँ पे Gandhi जी का कहना है। इसके अलावा Gandhi जी ने धार्मिक रूपांतरण के खिलाफ अपने विचारों को लोगों के बीच फैलाने का प्रयास किया। मतलब कहने का दोस्तों यहाँ पर यही है कि Gandhi जी धार्मिक रूपांतरण के खिलाफ ही हैं। वो ये नहीं कह रहे कि एक धर्म अच्छा है, एक धर्म बेकार है। सभी धर्म संभाव, मतलब सभी धर्म जो हैं वो समान हैं, सभी धर्मों को एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना लानी चाहिए, ऐसा Gandhi जी का यहाँ पर धार्मिक रूपांतरण को लेकर विचार। इसके साथ ही समानता, Gandhi जी मान, Gandhi जी मानते थे कि सभी धर्म समान हैं, इसलिए एक से दूसरे धर्म में बदलने की आवश्यकता नहीं। तो दोस्तों I hope यहाँ पे ये बात आपको समझ में आई होगी, Gandhi जी समानता की बात करते हैं। तो दोस्तों ये मुख्य विचार थे धार्मिक रूपांतरण को लेकर Gandhi जी के। I hope यहाँ तक आपको सारी बातें समझ में आई होंगी। दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं महात्मा Gandhi के गाय संरक्षण पर क्या विचार थे, ठीक है, काउ प्रोटेक्शन पर Gandhi जी के क्या विचार रहे हैं। पहले देखिए, Gandhi जी ने गाय को करुणा की कविता बताया। उनके अनुसार गाय हमारी दया का प्रतीक है, वह भारतीय मानवता की माता है और गाय की सुरक्षा का मतलब पूरे ईश्वर की गूँगी सृष्टि की सुरक्षा है। मतलब गाय की सुरक्षा पर Gandhi जी ने महत्वपूर्ण, मतलब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा महत्व दिया गाय की सुरक्षा पर। Gandhi जी के अनुसार हिंदू धर्म की केंद्रीय तथ्य गाय की संरक्षण, गाय संरक्षण है। उन्होंने कहा कि गाय संरक्षण मानवता को इस प्रजाति से परे ले जाता है, गाय उनके अनुसार पूरी अमानवीय दुनिया का प्रतीक है। मतलब दोस्तों यहाँ पे Gandhi जी के जो विचार है उसमें गाय के महत्व को दर्शाया गया है, ठीक है, गाय, गाय की स्थिति को दर्शाया गया है और गाय संरक्षण जो मतलब जो काउ प्रोटेक्शन है इस पर Gandhi जी ने अधिक बल दिया है। अब देखिए, Gandhi जी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि वे, कि वे गाय की सुरक्षा के लिए मानव हत्या नहीं करेंगे और ना ही वे एक मानव जीवन की सुरक्षा के लिए गाय की हत्या करेंगे। मतलब यहाँ पे देखिए, गाय के जीवन को उन्होंने मानव जीवन के भी बराबर यहाँ पे दर्जा दिया। कैसे दिया? देखिए यहाँ पे गाय के जीवन को वो बहुत, बहुत ज़्यादा महत्व, महत्व मानते हैं। ये गाय के जीवन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस Gandhi जी के द्वारा दी गई है। Gandhi जी ने ये कहा दोस्तों यहाँ पर कि देखिए, एक गाय की सुरक्षा के लिए, एक गाय को प्रोटेक्ट करने के लिए हम एक मानव को खतरे में नहीं डाल सकते, लेकिन साथ ही एक मानव की रक्षा के लिए हम गाय को भी खतरे में नहीं डाल सकते।
तो गाय को काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंस दी गई है Gandhi जी के द्वारा। Gandhi जी ने कहा कि वे गाय की पूजा करते हैं। Gandhi जी ने बताया कि गाय हमारे लिए एक आर्थिक वरदान है, ना कि हमारी आय पर एक बोझ है, बल्कि यदि गाय का नाश हो जाता है तो हमारी अर्थव्यवस्था के उसके साथ ही क्षीण हो जाएगी और हमारी अहिंसक अहिंसात्मक कृषि और गाँव संस्थापित संस्कृति नष्ट हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों, गाय की उपयोगिता पर Gandhi जी ने बल दिया। Gandhi जी का दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे देखिए, सिर्फ धार्मिक रूप से Gandhi जी यहाँ पे नहीं कह रहे कि गाय की पूजा होती है हिंदू हिंदू धर्म में तो गाय की सुरक्षा होनी चाहिए। यहाँ पे Gandhi जी गाय के महत्व को बता रहे हैं कि गाय का बहुत ज़्यादा महत्व है। Gandhi जी कहते हैं कि देखिए दोस्तों, जो गाय है दोस्तों वो हमारी अर्थव्यवस्था के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाय की मतलब देखिए, गाय का एक हिंदुत्व धर्म में महत्व तो है ही, लेकिन यहाँ पे Gandhi जी कहते हैं कि जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसके लिए भी गाय बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे आप थोड़ा यहाँ पे बात को समझिए। देखिए गाय, गाय का महत्व आप ऐसे भी समझ सकते हैं। देखिए दोस्तों, गाय पोषण का एक बहुत अच्छा स्रोत है। देखिए दोस्तों, गाय से दूध मिलता है और दूध एक पोषण का एक बहुत बड़ा स्रोत है। आप जानते ही हैं दूध में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो जो गरीब जनता है दोस्तों, जो ग्रामीण जो जनता है, उसके लिए अगर वो गाय से अगर उसको दूध मिलता है तो उसके लिए पोषण आहार है वो। तो मतलब अगर Gandhi जी का अगर हम विज़न देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमें ये दिखाई देता है कि अर्थव्यवस्था के लिए और लोगों के, लोगों को, लोगों को दोस्तों जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है, जो पोषण चाहिए होता है, उसके लिए भी गाय का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पे गाय की उपयोगिता को भी Gandhi जी ने बताया है। तो ये Gandhi जी के विचार थे काउ प्रोटेक्शन को लेकर। I hope यहाँ पे ये बातें आपको क्लियर हुई होंगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं यहाँ पे भाषा के बारे में कि भाषा प्रश्नों को लेकर, लैंग्वेज क्वेश्चंस को लेकर Gandhi का क्या मतलब विचार था। देखिए देखिए दोस्तों, Gandhi जी ने कहा था कि हर कोई उस भाषा में बोल, बोलना चाहिए, हर कोई जिसे सामान्य लोग आसानी से समझ सकें। इसके अलावा Gandhi जी ने हिंदुस्तानी, हिंदू और उर्दू का मिश्रण को भारत के बड़े हिस्से की जनता की लोकप्रिय भाषा माना। इसके अलावा यहाँ पे देखिए दोस्तों, Gandhi जी ने कहा कि जो सामान्य भाषा हो, ऐसी भाषा हो जिसे लोग नॉर्मली समझ सकें, तो वैसी भाषा बोलने का प्रयास करना चाहिए। इसके अलावा Gandhi, Gandhi जी ने इस बात को माना कि हाँ, जो हिंदुस्तानी है यानी कि हिंदू और सॉरी हिंदी और उर्दू का जो मिश्रण है, हिंदू हिंदुस्तानी जो भाषा है वो थोड़ा मतलब यहाँ पे माना कि वो व्यापक स्तर पर बोली जाती है भारत में, जनता की लोकप्रिय भाषा Gandhi जी ने इसे माना। Gandhi जी ने भाषा को भारतीय राष्ट्रीयता का महत्वपूर्ण हिस्सा माना। उन्होंने कहा कि एक राष्ट्रीय भाषा की आवश्यकता है, एक राष्ट्रीय भाषा की आवश्यकता पर बल दिया Gandhi जी ने। माना कि हाँ, एक राष्ट्रीय, पूरे देश के लिए एक राष्ट्रीय स्तर की भाषा का, भाषा की आवश्यकता है ताकि लोग एक दूसरे को समझ सकें और एक साझा आवाज़ उठा सकें।
इसके साथ ही दोस्तों Gandhi जी ने भाषा की समस्याओं को पहचानना, सॉरी, Gandhi जी ने भाषा की समस्याओं को पहचाना और उन्होंने इसे एक द्वितीय स्थान पर रखने का विरोध किया। उन्होंने कहा कि भाषा की समस्या को गंभीरता से लिया जाना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, आगे चलकर हम देखते हैं जैसे भारत आज़ाद होता है तो भाषा की समस्या खड़ी हो जाती है और फिर आंध्र प्रदेश का गठन किया जाता है भाषा के आधार पर। फिर और अलग-अलग राज्यों से मांग उठती है कि भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्यों का निर्माण किया जाए। तो Gandhi जी ने Gandhi जी ने भाषा को एक बहुत गंभीर समस्या माना था और ये भी माना था Gandhi जी ने कि हम भाषा जैसी समस्या को यहाँ पर हम दूस-, दूसरे स्थान पर नहीं रख सकते। ये नहीं कह सकते हम कि चलो भाषा की समस्या है वो थोड़ा मतलब इतनी बड़ी समस्या नहीं है, उसे हम दूसरे स्थान पर रख दें। Gandhi जी ने माना था कि भाषा की जो समस्या है उसे हमें गंभीरता से लेना चाहिए। इसके अलावा भाषा और समाज, Gandhi जी ने कहा कि भाषा और समाज, भाषा समाज के विकास और समृद्धि का महत्वपूर्ण हिस्सा है। उन्होंने कहा कि भाषा समाज के संगठन और संरचना का एक का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। मतलब भाषा को समाज के विकास और समृद्धि में दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट रोल माना है। मतलब भाषा के महत्व को Gandhi जी के द्वारा स्वीकार किया गया है। तो भाषा को लेकर दोस्तों ये विचार थे Gandhi जी के। I hope यहाँ पे ये बातें आपको स्पष्ट हुई। हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में यहाँ पे नहीं समझा है, इसीलिए यही कहूँगा कि यहाँ पे सारे पॉइंट्स आप याद करने का प्रयास करें। और यहाँ पे हमने काफ़ी समझा भी है, ऐसा नहीं कि बहुत कम समझा है, कम शब्दों में हमने अधिक बातें यहाँ पे समझी हैं। यहाँ पे अच्छे से हमने यहाँ पे सारी बातें यहाँ पे समझ ली। I hope यहाँ पे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.